डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का CITY Montessori School Siwan के इस यूट्यूब चैनल पर आज के बायोलॉजी क्लास में, जिसमें मैं आप सभी को Class-10 BTC के बायोलॉजी का पहला चैप्टर जैव प्रक्रम का दूसरा यूनिट श्वसन लेकर के उपस्थित हूँ। चलिए इस चैप्टर को हम स्टार्ट करते हैं, इस यूनिट को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले जानते हैं कि श्वसन होता क्या है। देखो, पोषण के प्रक्रम के दौरान में ग्रहण किए गए खाद्य सामग्री का उपयोग कोशिकाओं में होता है, जिससे कि विभिन्न जैव प्रक्रमों के लिए ऊर्जा प्राप्त होता है। अब देखो, ऊर्जा के उत्पादन के लिए कोशिकाओं में जो भोजन का विखंडन होता है, भोजन को जो है तोड़ा जाता है और इसी को हम लोग बोलते हैं कोशिकीय श्वसन। यानी कि हम लोग डिफाइन कर सकते हैं कि भोजन, भोजन का विखंडन जिससे कि ऊर्जा का उत्पादन होता है कोशिकीय श्वसन कहलाता है या फिर श्वसन कहलाता है। तो ये रहा श्वसन क्या होता है, यानी कि श्वसन का डेफिनेशन। अब जानते हैं कि ग्लूकोज का विखंडन, यानी कि जो मैंने यहाँ पे कहा था भोजन का विखंडन, तो रियल में जो है यहाँ पे ग्लूकोज का विखंडन होता है। तो वो ग्लूकोज का विखंडन जो है किस प्रकार से होता है जिसमें कि एनर्जी रिलीज होता है। तो देखो, ग्लूकोज का विखंडन सबसे पहले जान लो कि ग्लूकोज जो है सिक्स कार्बन वाला एक मॉलिक्यूल होता है, सिक्स कार्बन के एटम का मिलकर के बना हुआ एक मॉलिक्यूल होता है। इसका फॉर्मूला होता है C six H twelve O six, ठीक है। अब क्या होता है कि ये जब कोशिका के अंदर में जाता है तो कोशिका द्रव्य, कोशिका द्रव्य के अंदर में यानी कि साइटोप्लाज्म के अंदर में ये सबसे पहले टूटता है तीन कार्बन वाले पायरुवेट नाम के एक मॉलिक्यूल में, और इसके साथ ही क्या होता है कुछ मात्रा में एनर्जी रिलीज होता है, कम मात्रा में ही सही लेकिन कुछ मात्रा में ही एनर्जी रिलीज होता है। तो यहाँ तक का जो पाथवे है ग्लूकोज से पायरुवेट में बदलने का, ये सभी में सेम ही रहता है। अब इसके बाद का जो पाथवे है वो अलग-अलग हो सकता है। पहला पाथवे हो सकता है कि उसको जो है ऑक्सीजन मिले ही नहीं, भोजन का जो पार्टिकल है पायरुवेट है, इसको ऑक्सीजन नहीं मिले, यानी कि ऑक्सीजन का अनुपस्थिति में, तो ऐसे कंडी-, ऐसा जो कंडीशन है वो देखने को मिल जाएगा आपको जो है ईस्ट के अंदर में। ईस्ट के अंदर में जो किण्वन का प्रक्रिया होता है, फर्मेंटेशन होता है, वहां पर आपको देखने को मिल जाएगा कि उसमें जो है ऑक्सीजन नहीं होता है और ऐसे कंडीशन में एथेनॉल बनता है और साथ ही साथ जो आपका कार्बन डाइऑक्साइड बनता है और बहुत ही कम मात्रा में एनर्जी रिलीज होता है, जो कि उस ईस्ट के लिए तो काफी होता है लेकिन हमारे देखने से जो है वो काफी कम मात्रा में एनर्जी हुआ, ठीक है। तो ये ध्यान रखो। दूसरा कंडीशन हो सकता है कि ऑक्सीजन मिले लेकिन कम मात्रा में मिले, यानी कि ऑक्सीजन का कमी हो। तो ऐसा कंडीशन कब होता है? ऐसा कंडीशन तब होता है जब हम कोई हैवी वर्क करते हैं तो हमारे मसल्स काफी तेजी से काम कर रहे होते हैं, जितना तेजी से काम कर रहे होते हैं उतना तेजी से जो उसको ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है। तो हम कह सकते हैं कि उस समय में हमारे मसल्स के अंदर में, हमारे पेशी कोशिकाओं के अंदर में जो है ऑक्सीजन का अभाव होता है। और ऐसे कंडीशन में क्या होता है कि लैक्टिक एसिड बनता है पायरुवेट से और यहाँ पर भी ऊर्जा रिलीज होता है लेकिन कम मात्रा में एनर्जी रिलीज होता है। अब देखो ये जो लैक्टिक एसिड बन रहा है, ये लैक्टिक एसिड क्या होता है कि हमारे पेशी कोशिकाओं के अंदर में जाकर के इकट्ठा हो जाता है और इसकी वजह से क्या होता है कि हमारी जो पेशी कोशिकाएं होती हैं उनमें जकड़न हो जाता है, उसमें क्रैम्प होने लगता है और काफी दर्द महसूस होता है।
तो इसका इलाज यही है कि उसको जो है हम लोग गुनगुने पानी से यानी कि वार्म वाटर से जो है उसका सेकी मतलब सेकाई करें या फिर जो उससे मालिश करें तो ये जो है काफ़ी हमें राहत पहुंचाएगा। तीसरा कंडीशन हो सकता है ऑक्सीजन के उपस्थिति में। तो जब ऑक्सीजन उपस्थित होता है तो ऐसे कंडीशन में जो है पायरुवेट पूरी तरह से टूट जाता है, विखंडित हो जाता है और बनता है कार्बन डाइऑक्साइड, जल और ऊर्जा। यहाँ पर जो ऊर्जा बनता है ये काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होता है, यानी कि जो है ये पर्याप्त मात्रा में होता है। और ये जो अभिक्रिया है ये होता है माइटोकॉन्ड्रिया में। तो आप लोगों को ध्यान रखना है कि जो ग्लूकोज के विखंडन का जो पहला स्टेप था वो आपका जो है होता है कोशिका द्रव्य में, इसको हम लोग ग्लाइकोलिसिस कहते हैं। तो ये भी आप लोग ध्यान रखो। आपसे कोई भी पूछता है कि ग्लाइकोलिसिस कहाँ होता है तो आप लोग बताओगे कि ग्लाइकोलिसिस जो है वो होता है माइटो सॉरी माइटोकॉन्ड्रिया बोल रहा हूँ, ये जो है आपका होता है कोशिका द्रव्य के अंदर में। और जो आपका वायवीय श्वसन होता है, वायवीय का मतलब एरोबिक रेस्पिरेशन होता है, तो ये जो होता है ये माइटोकॉन्ड्रिया नाम के एक सेल ऑर्गेनेल के अंदर में होता है। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि अलग अलग वो कौन से पाथवे हैं जिससे कि ग्लूकोज का विखंडन होता है, ये आप लोगों को समझ में आ गया है। साथ साथ श्वसन क्या है ये समझ में आ गया। सो इस वीडियो लेक्चर को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.